Hello everyone, welcome to Eklavya study point and I am Sachin. आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को class 11th political science से जो आपका फिफ्थ चैप्टर है Legislature, इसकी इजी एक्सप्लेनेशन करवाने वाला हूं और आप सभी को इस चैप्टर के फ्री पीडीएफ notes भी प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। तो हम चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं, यूजर नेम आप सभी के सामने मेंशन्ड है। और अगर आपको हमारे फ्री पीडीएफ notes डाउनलोड करने हो तो उसके लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। क्लास 11 ईएसपी आपको सर्च मारना है टेलीग्राम पे और वहाँ पे आपको जितने भी चैप्टर के notes हैं चैप्टर वाइज वो मिलते रहेंगे। सो, आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हो, पीछे मैंने जो आपको चैप्टर पढ़ाया था वो एग्जीक्यूटिव के बारे में था। आज जो आपको पढ़ाऊंगा वो वो Legislature के बारे में है। उसके अगला जो चैप्टर होगा आपका चैप्टर नंबर सिक्स, वो जुडिशियरी के बारे में होगा। सो, ये तीन पार्ट्स होते हैं गवर्नमेंट के। सो, आज हम पढ़ने वाले हैं लेजिस्लेटिव असेंबलीज जो होती हैं हमारी, जो Legislature होती है उसके बारे में। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। लेजिस्लेटिव जो आपकी असेंबलीज होती हैं इसका काम होता है लॉ बनाना, ठीक है। So what is legislative? So legislative जो है वो गवर्नमेंट की वो ब्रांच होती है जो लॉ बनाती है। हमारे देश में जो भी कानून बनते हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली ही बनाती है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। और it is made up of elected representatives. और ये जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं इसमें हमारे नेता जाकर बैठते हैं। जो पार्लियामेंट होता है उसमें कौन बैठता है? हमारे नेता, जिनको हम वोट देके जितवाते हैं। लाइक जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, जिसको आप एमपी भी कहते हो, है ना, एमपी सांसद। सो ये जो एमपी हो गए, या जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं वहां पे एमएलएज जाते हैं, ठीक है, जिसको विधायक कहते हैं। सो एमपी, एमएलए, ये सारे लोग होते हैं जिनको हम वोट देते हैं और ये फिर आगे जाकर लेजिस्लेटिव असेंबलीज में बैठते हैं और हमारे लिए काम करते हैं। आप मेरे बैकग्राउंड में जो फोटो देख पा रहे हो ये Lok sabha है, जो बिल्कुल न्यूली कंस्ट्रक्टेड है, अभी नया नया बना है, इससे पहले बिल्डिंग दूसरी थी। सो Lok sabha जो है आप देखोगे यहाँ पे हमारे सारे रिप्रेजेंटेटिव्स जो होते हैं वो आते हैं इंडिया भर से और बैठकर बात करते हैं। ऐसा ही आप अगर देखोगे, एक क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा, why do we need a parliament? आखिर पार्लियामेंट की जरूरत है क्यों? ये नेताओं की जरूरत क्यों है हमें? हम खुद सब कुछ क्यों नहीं कर रहे? देखो भाई, इंडिया एक डाइवर्स और बहुत पॉपुलस कंट्री है ना, सवा सौ करोड़ देशवासियों, हमारी इतनी पॉपुलेशन है कि भाई हम यहाँ पे सारे मिलकर तो देश नहीं चला सकते ना, हमें कुछ लिमिटेड लोग ही चाहिए होते हैं जो डिसीजन मेकिंग का काम करते हैं। So India is a diverse and populous country with a vast population of over billion people. बहुत लोग हैं भाई, बिलियंस ऑफ द लोग रहते हैं इंडिया में। सो इस वजह से हमें एक पार्लियामेंट की जरूरत पड़ती है। A parliament ensures that citizens from different regions, parliament में इंडिया के हर कोने से आके लोग बैठते हैं, ठीक है, हर कम्युनिटी के लोग होते हैं, हर बैकग्राउंड के लोग होते हैं, जो कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में आकर शामिल होते हैं, जो देश के लिए लॉज बनाने का काम करते हैं। पार्लियामेंट का काम होता है law making. The primary function of parliament is to make laws. हमारे देश में जो भी कानून बनते हैं, जो लॉज बनते हैं, वो बनाने का काम हमारा पार्लियामेंट करता है, ठीक है। इसके अलावा ओवरसाइट ऑफ द एग्जीक्यूटिव, जो हमारी एग्जीक्यूटिव ब्रांच होती है गवर्नमेंट की, जिसमें प्राइम मिनिस्टर होते हैं, प्राइम मिनिस्टर्स की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है, ठीक है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है, उसके ऊपर नजर रखना, उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना, यानी कि भाई क्वेश्चन करते रहना टाइम टू टाइम कि वो कुछ गलत ना करे। पार्लियामेंट में ही तो होते हैं ना क्वेश्चंस, तो वो कंट्रोल भी रखती है एग्जीक्यूटिव के ऊपर पार्लियामेंट। और the executive branch led by the prime minister and cabinet is accountable to parliament. ये मैंने आपको पिछले चैप्टर में भी पढ़ाया था कि जो पीएम है, मिनिस्टर्स हैं, इनकी जो काउंसिल है वो अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल और आंसरेबल है पार्लियामेंट के लिए। पार्लियामेंट में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका आंसर सभी नेताओं को देना होता है। अब अगर हम आगे बढ़े, हमारे देश का जो बजट होता है, एनुअल बजट, वो भी कहाँ पे, पार्लियामेंट में ही आता है। पार्लियामेंट में बताया जाता है, जो फाइनेंस मिनिस्टर होता है वो बताएगा भाई बजट कैसे कैसे किसको कितना एलोकेशन हुआ है और बजट देश का कैसा रहने वाला है। सो बजट का अप्रूवल पार्लियामेंट बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले करता है बजट को अप्रूव करने में। जो गवर्नमेंट का बजट होता है वो पार्लियामेंट में ही अप्रूव होता है। जो एनुअल बजट आता है उसको फाइनेंस मिनिस्टर, जो करेंटली निर्मला सीतारमन है, वो आके प्रेजेंट करती है लोगों के सामने Lok sabha में, और सभी लोग उस पर डिस्कशन करते हैं, डिबेट करते हैं। और इससे क्या है, एक ट्रांसपेरेंसी आती है कि भाई जो गवर्नमेंट बजट स्पेंड कर रही है, जो बजट बना रही है, वो उसमें एक ट्रांसपेरेंसी है कि भाई वो आके सबको बता रही है ना गवर्नमेंट कि ऐसे ऐसे इतना पैसा इधर लगेगा उधर लगेगा। सो फाइनेंशियल मैटर्स पे ट्रांसपेरेंसी रहती है बिकॉज ऑफ द पार्लियामेंट, ठीक है। सो ये सारी चीजें हैं अभी तक जो मैं आपको बता रहा हूं। आगे बढ़ते हैं अब हम। प्रोटेक्शन ऑफ फंडामेंटल राइट्स। देखो भाई, हमारे जो राइट्स होते हैं, कुछ फंडामेंटल राइट्स होते हैं हमारे पास जो हम पढ़ चुके हैं already. So the parliament is responsible for upholding and protecting the fundamental rights of citizens as enshrined in the constitution, क्योंकि इसके पास पावर होती है कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की। तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या है भाई, जो राइट्स है हमारे वो कॉन्स्टिट्यूशन में ही तो दिए हुए हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने का राइट है अगर पार्लियामेंट के पास में, तो कहीं ना कहीं पार्लियामेंट ही हमारे राइट्स की प्रोटेक्शन भी कर रहा है, ठीक है। पार्लियामेंट में वो बातें आती हैं कि अगर भाई कोई राइट है, ऐड करना है, हटाना है, बदलना है, तो वो पार्लियामेंट में ही बात होती है ना। फिर है इंटरनेशनल एग्रीमेंट। देखो इंडिया के जितने भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट होते हैं, जितनी भी ट्रीटीज होती हैं जो हम किसी से साइन करते हैं, कोई ट्रीटी साइन करी, कोई एग्रीमेंट साइन करा, तो उसके लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा नहीं है कि पीएम मोदी कहीं भी जाके किसी से कुछ भी एग्रीमेंट करके आ जाएंगे, नो, ऐसा नहीं होता।
हमारा देश एक डेमोक्रेसी है, पार्लियामेंट में डिस्कशंस होती हैं हर तरह की। So parliament ensures that the country's foreign policy aligns with its interest and values. Parliament इस चीज़ को इंश्योर करता है कि जो हमारे भारत देश की फॉरेन पॉलिसी है वो कुछ ऐसी होनी चाहिए। फॉरेन पॉलिसी का मतलब होता है हम अदर कंट्रीज के साथ कैसे रिलेशन रख रहे हैं। सो, हमारी फॉरेन पॉलिसी ऐसी होनी चाहिए जिसमें हमारे कंट्री का भी फायदा हो रहा हो, ठीक है, अपना भी फायदा होना चाहिए। तो इस तरीके से अभी तक आपको पार्लियामेंट का रोल तो समझ आ रहा होगा भाई, कुछ कुछ लॉ बनाना, हमारे देश के नेताओं से क्वेश्चनिंग करना, और जो जितनी इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स होती हैं उसकी अप्रूवल्स देना, जो गवर्नमेंट का बजट होता है उसको भी यहीं पे पेश किया जाता है पार्लियामेंट में। सो पार्लियामेंट ट्रांसपेरेंसी और डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब जो आप मेरे पीछे देख पा रहे हो ये फोटो है Lok sabha की, जो बिल्कुल अभी न्यूली बिल्डिंग बनी है, ये नई वाली Lok sabha की बिल्डिंग है, ठीक है। और दूसरी बिल्डिंग जो आप मेरे पीछे देख रहे हो ये Rajya sabha है। हमारे यहाँ पे पार्लियामेंट जो है उसके यहाँ पे कह सकते हो आप दो पार्ट हैं, एक Lok sabha है और दूसरा Rajya sabha है। Lok sabha नेशनल मैटर्स के लिए होता है, Rajya sabha स्टेट के मैटर्स के लिए होता है। सो वन बाय वन मैं आगे आपको डिफरेंस भी बताऊंगा कि हमारे यहाँ पे जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है उसके अंदर कैसे दो हाउस होते हैं और उन दोनों में क्या डिफरेंस होता है, ये क्वेश्चन आता है। पहला सवाल कि हमें दो हाउसेस की जरूरत क्यों पड़ी, क्यों ना हमने एक ही पार्लियामेंट का हाउस बना के उसी में सारे काम करें। हमने Rajya sabha और Lok sabha ये दो हाउसेस क्यों बनाए हमारे इंडिया में? तो देखो भाई, सबसे पहले हमारा यहाँ पे इंडिया जो भारत देश है ना वो बहुत डाइवर्स है, बहुत ही पॉपुलस है, बहुत डाइवर्स है। तो ऐसे में the Lok Sabha represents the people directly through general elections, ठीक है। जो Lok sabha है वो सीधा सीधा लोगों की समस्याओं को बताती है। Lok sabha यानी कि लोगों की समस्याओं का सीधा सीधा डिस्कशन Lok sabha में चलता है। और यहाँ पे Lok sabha में जो एमपी आते हैं उनको वोट कौन देता है? हम लोग देते हैं। जो 18 प्लस सिटीजन्स हैं वो वोट देकर Lok sabha के मेंबर्स को चुनते हैं। वहीं जो Rajya sabha है वो रिप्रेजेंट करती है स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को, ठीक है। अब एक मैटर हो गया कि जनता के लिए बात हो रही है, एक मैटर हो गया कि स्टेट के मुद्दे रखे जा रहे हैं, स्टेट की प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ठीक है। इस वजह से काम थोड़ा जल्दी हो और अच्छे से हो पाए, हमने दो हाउस बना दिए। Lok sabha में जनरल जो आपके टॉपिक्स होते हैं आए दिन के, जो आपकी लाइफ से रिलेटेड, वो बातें डिस्कस होती हैं। Rajya sabha में स्टेट की बातें डिस्कस होती हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें इसमें आ जाएंगी। इसके अलावा this bicameral system, bicameral का मतलब होता है कि जहां पे दो आप देख पा रहे हो, एक तो Rajya sabha और एक Lok sabha, ठीक है।
इससे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जो है रिप्रेजेंटेशन देखने को मिलती है, ठीक है। और एक फेडरलिज्म जो है वो प्रमोट हो रहा है ना, कि एक ही जगह पे सब कुछ नहीं हो रहा। फेडरलिज्म क्या होता है, जहाँ पे आप सबको साथ लेकर चल रहे हो, स्टेट के लिए अलग आपने बना दिया, लोगों के लिए Lok sabha अलग बना दी। सो इससे क्या है, फेडरलिज्म भी स्ट्रोंग होता है। इससे क्या होता है कि कोई एक अकेला हाउस होता ना, वो बहुत डोमिनेटिंग होता, उसी को वो अपने अकॉर्डिंग सब कुछ करता रहता। लेकिन दो हाउस होंगे तो भाई एक में क्या है, देखो होता क्या है, अगर कोई भी कानून बनाना है तो वो पहले बिल होता है, वो डिस्कशन पहले Lok sabha में हो रहा है, फिर उसको Rajya sabha में भेज दिया जाएगा डिस्कशन के लिए। दो दो बार डिस्कशन होगा ना तो थोड़ी और कमियां उजागर हो जाएंगी, उसमें अगर कुछ सुधार करना है पता चल जाएगा। सो फायदेमंद तो होता है। फिर क्या होता है, चेक एंड बैलेंस। देखो इससे क्या होता है, ये जो बाइकैमरल सिस्टम होता है दो हाउसेस वाला, Lok sabha और Rajya sabha वाला, इसमें क्या है कि जो भी मतलब लॉ बनने वाला होता है ना, वो पास होना जरूरी होता है Lok sabha में भी और Rajya sabha में भी। तो दोनों एकदम एक दूसरे, मतलब अकेला होता तो डोमिनेटिंग हो जाता कि भाई एक ही जगह पे पास करवाना है, चलो कुछ भी बना दो। ऐसा अब नहीं है, आप Lok sabha में कुछ भी बिल ला रहे हो, वो उसके बाद Rajya sabha में जा रहा है, वहां भी डिस्कशन हो रही है, थोरोली उसके ऊपर डिबेट चल रही है। सो कहीं ना कहीं फायदा होता है इसका, ठीक है। तो एक अच्छा लॉ कंट्री को मिलता है। इसके अलावा एक्सपर्टीज एंड एक्सपीरियंस, जो Rajya sabha के मेंबर होते हैं वो उनको हम इलेक्ट नहीं करते, ये चीज़ याद रखना। Lok sabha को हम इलेक्ट करते हैं, जो मेंबर उसमें बैठे होते हैं, जो एमपी होते हैं Lok sabha वाले, उसको हम पीपल ऑफ इंडिया 18 प्लस जितने भी लोग हैं वो डालकर इलेक्ट करते हैं डायरेक्ट डेमोक्रेसी से, ठीक है। लेकिन Rajya sabha में जो मेंबर होते हैं ना, उनको आप लोग डायरेक्ट नहीं, आप डायरेक्टली उनको इलेक्ट नहीं करते। आपने जिनको इलेक्ट किया होता है, आप अपने स्टेट में जो इलेक्शन होते हैं स्टेट असेंबली के, तो आप उसमें किसको इलेक्ट करते हो, एमएलए को इलेक्ट करते हो, ठीक है। अब ये जितने भी स्टेट के एमएलएज होते हैं, ये फिर मिलकर क्या करेंगे, Rajya sabha के लिए एमपी को इलेक्ट करेंगे, ठीक है। सो ऐसा सीन होता है, आपके द्वारा इलेक्टेड बंदा आगे Rajya sabha के लिए बंदे को इलेक्ट करेगा, ठीक है। तो वो एक्सपर्ट होगा, उसको इलेक्ट किया जाएगा। इसके अलावा प्रेसिडेंट जो है कुछ लोगों को सीधा सीधा भी यहाँ पे अपॉइंट कर देता है, उसको सीट मिल जाती है Rajya sabha में। जो लोग आर्ट की फील्ड से आ रहे हैं, art and science, social service कोई कर रहा हो, ठीक है, जैसे आपने देखा होगा कोई स्पोर्ट्स की फील्ड से आ रहा है वो भी Rajya sabha में आ जाता है, कोई आर्ट की फील्ड से है, सचिन तेंदुलकर वगैरह भी आए थे अभी, ठीक है। तो ये क्या है कि भाई एक्सपर्टीज बहुत ज़्यादा होती है, Rajya sabha के जो मेंबर होते हैं ना वो बहुत एक्सपर्ट होते हैं। सो इससे क्या होता है कि नॉलेज ज़्यादा आती है, तो एक अच्छा कानून बन पाता है देश के लिए। स्टेबिलिटी आती है भाई, ये कैसे, Lok sabha जो है ना वो डिसॉल्व हो सकती है। अगर सरकार गिर गई तो Lok sabha का कोई वो मतलब नहीं बनता, Lok sabha डिसॉल्व हो जाएगी। और उसके बाद देखो वैसे भी Lok sabha हर पाँच साल बाद डिसॉल्व होती है, क्योंकि पाँच साल का टेन्योर होता है, ठीक है, गवर्नमेंट का, वो ख़त्म तो Lok sabha जो है डिसॉल्व। लेकिन Rajya sabha जो होती है वो बिल्कुल भी डिसॉल्व नहीं होती। क्यों, उसका मैं आपको आगे बताता हूँ। जो Rajya sabha है उसके मेंबर, उनका सिक्स ईयर का टर्म होता है। जो मेंबर होते हैं वो छः साल के लिए चुने जाते हैं और ये बिल्कुल भी डिसॉल्व नहीं हो सकती Rajya sabha, याद रखिएगा। आगे मैं आपको ना एक अच्छा एक डिफरेंशिएट करके दिखाऊंगा टेबल पे। सो, इससे क्या है, एक स्टेबिलिटी रहती है कि चलो Lok sabha चली भी गई, Rajya sabha तो काम कर रही है ना, तो मतलब कुछ ना कुछ होते रहना चाहिए, ये बात है। अब हम डिफरेंशिएट करेंगे, ये हमारे पूरे चैप्टर का ना मेन टॉपिक है, इस पे आपको ध्यान देना है बहुत अच्छे से। Lok sabha Rajya sabha में डिफरेंस क्या है अब आपको मैं समझाने जा रहा हूँ, याद रखिएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे Lok sabha को, also known as house of the people, यहाँ लोगों के लिए बात होती है। और अगर हम बात करें Rajya sabha की, this is also known as council of states, यानी कि यहाँ स्टेट्स की बात होती है। अब अगर हम बात करें मेंबरशिप की Lok sabha के अंदर, सो यहाँ के Lok sabha के जो मेंबर होते हैं उनको हम डायरेक्टली इलेक्ट करते हैं। हमारे इंडिया में जनरल इलेक्शन होते हैं और हम वोट डालकर Lok sabha के एमपी को चुनते हैं। वहीं Rajya sabha के अंदर क्या होता है, मेंबर्स इनडायरेक्टली इलेक्ट होते हैं। जो मैंने आपको बताया था ना कि आप जिस एमएलए को वोट डालते हो वो एमएलए जो पूरे स्टेट के मिलकर फिर Rajya sabha के एमपी को चुनते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हो, आपने जिसको इलेक्ट किया था वो पार्टिसिपेट कर रहा है, सो इनडायरेक्ट हो जाता है यहाँ पे इलेक्शन। अब बात करें टोटल मेंबर की, तो मैक्सिमम यहाँ पे 552 मेंबर्स हो सकते हैं, लेकिन 530 रिप्रेजेंट स्टेट्स, यानी कि 530 मेंबर जो हैं वो स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, 20 मेंबर जो हैं वो यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, और दो मेंबर होते हैं जिनको प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है अपनी तरफ से, ठीक है, वो प्रेसिडेंट की तरफ से आते हैं। वहीं Rajya sabha की बात करें, मैक्सिमम 250 मेंबर्स, जिनमें से 238 जो है वो स्टेट के होते हैं और यूनियन टेरिटरीज के होते हैं, और 12 मेंबर्स को जो है प्रेसिडेंट डायरेक्टली नॉमिनेट कर देता है, जो आर्ट, म्यूजिक, स्पोर्ट्स की फील्ड से आ रहे होते हैं, सोशल वर्क की फील्ड से आ रहे होते हैं, उनको डायरेक्टली प्रेसिडेंट जो है वो अपॉइंट कर देता है। समझ आ गया, मेंबरों का भी डिफरेंस बता दिया। अब बात करते हैं इनका टेन्योर, इनका टर्म कितना होता है। Lok sabha पाँच साल के लिए इसका मेंबर चुना जाता है, ठीक है। अगर मान लो कि सरकार गिर गई, बीच में ही गवर्नमेंट जो है वो नहीं चल पाती, तो वो डिसॉल्व हो जाती है, यानी कि Lok sabha डिसॉल्व होती है। लेकिन Rajya sabha परमानेंट बॉडी होती है, डिसॉल्व नहीं होती, और मेंबर जो है वो छः साल के लिए चुने जाते हैं, जिसमें से वन थर्ड मेंबर जो हैं वो रिटायर होते हैं एवरी टू इयर्स। पूरे मेंबरों में से वन तिहाई, एक तिहाई यानी कि वन थर्ड मेंबर जो हैं वो रिटायर होते हैं हर दो साल बाद। ये डिफरेंस हो गया। अब बात करें इसका Lok sabha का प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होता है? मेन इसका मतलब है Lok sabha का कौन कंट्रोल कर रहा होता है? Lok sabha स्पीकर होता है, जो कि बिल्कुल टॉप पे बैठा होता है, सबकी डिस्कशंस को हैंडल करता है Lok sabha स्पीकर, ठीक है। वहीं Rajya sabha के अंदर जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट होता है, ठीक है। जो भारत का वाइस प्रेसिडेंट होता है वो Rajya sabha का प्रिसाइडिंग ऑफिसर होता है। बिल्कुल बेसिक सा डिफरेंस था, टेबल बना के आपको समझा दिया गया है। आप ये टेबल याद कर लोगे ना, आप बहुत प्यार से अपना आंसर लिख दोगे पेपर में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था। और आगे देखो, अगर आप देखोगे रोल Lok sabha का क्या होता है कानून बनाने में, सो जितने भी लॉज बनते हैं वो मोस्टली Lok sabha में बनते हैं। स्पेशली जो मनी बिल्स होते हैं फाइनेंस रिलेटेड, वो मनी बिल्स तो सिर्फ और सिर्फ Lok sabha में ही बनते हैं। Rajya sabha में क्या है, बिल को रिव्यू किया जाता है, ठीक है, कि एक बारी डिस्कशन दोबारा कर लिया जाता है। अगर कोई अमेंडमेंट करना है, कोई बदलाव करना है तो वो सजेशन यहाँ पे दिया जा सकता है, ठीक है। सो ये बातें हैं। इसके अलावा पावर की बात करें, सो फाइनेंशियल मैटर्स में Lok sabha ज़्यादा पावरफुल होता है, ठीक है। The government is formed by the party और coalition with the majority in Lok Sabha. Lok Sabha के अंदर जिस पार्टी को मेजोरिटी मिलती है उसी की देश में गवर्नमेंट बनती है, तो Lok sabha बहुत पावरफुल होता है भाई। और Rajya sabha जो है can suggest changes but has less power over money bills. ये चेंजेस सजेस्ट कर सकती है लेकिन इसके पास पावर नहीं होती मनी बिल्स वगैरह से रिलेटेड, कोई मनी पे कानून बनाना ये सब नहीं कर सकती। और इसका मेन काम होता है स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के मुद्दों को रिप्रेजेंट करना, ठीक है। अब अगर हम मनी बिल्स की बात करें थोड़ा और डिटेल में, सो मनी बिल जो मनी से रिलेटेड बिल हैं, चाहे वो जीएसटी का बिल हो गया या वो डीमोनेटाइजेशन वाली बात हो गई, वो सारी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ Lok sabha में ही आ सकती हैं। एक बारी मनी बिल यहाँ पास हो गया तो Rajya sabha उसको डिनाई नहीं कर सकती, उसको पास करना ही पड़ेगा। So Rajya Sabha can only suggest amendments. Rajya Sabha ये कह सकता है कि भाई ये ये बदलाव कर लो, लेकिन उसको मना नहीं कर सकता, बट can not reject them. और उनको मनी बिल को चौदह दिन के अंदर वापस भेजना होता है, क्योंकि Lok sabha में कोई डिस्कशन हुई फिर वो बिल Rajya sabha में जाएगा और Rajya sabha में डिस्कशन होगी, फिर उसके बाद वो आगे प्रेसिडेंट के पास जाएगा। सो Rajya sabha इसको रिजेक्ट नहीं कर सकती मनी बिल को, याद रखना। गवर्नमेंट की फॉर्मेशन यानी कि गवर्नमेंट बनाने में Lok sabha का क्या रोल है, तो भाई देखो Lok sabha से ही तो गवर्नमेंट बन रही है। Lok sabha में जिस पार्टी के सबसे ज्यादा एमपी होते हैं उसी की गवर्नमेंट बनती है, जिसकी Lok sabha में मेजोरिटी होती है उसी पार्टी की गवर्नमेंट बनती है। और Rajya sabha का कोई रोल नहीं होता गवर्नमेंट बनाने में, कोई भी रोल नहीं होता, ये चीज याद रखना।
और डिसोल्यूशन की बात करें तो भाई Lok sabha डिसॉल्व हो सकती है बाय द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट जब चाहे उसको जो है डिसॉल्व कर सकता है। Lok sabha में अगर गवर्नमेंट गिर जाती है, नो कॉन्फिडेंस मोशन आ जाता है, यानी कि सरकार पे भरोसा नहीं है और ज़्यादातर वोटिंग हो गई कि भाई सरकार पे भरोसा नहीं है तो सरकार गिर जाएगी, और ऐसे में क्या होगा, Lok sabha डिसॉल्व हो जाएगी। बल्कि यहाँ पे आप अगर देखोगे ये एक परमानेंट बॉडी है, ये कभी भी डिसॉल्व नहीं होगी, कभी भी, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो, Rajya sabha हमारी कभी भी डिसॉल्व नहीं हो सकती। ये डिफरेंस है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगला टॉपिक है हमारा how a bill becomes a law in India और how does parliament make laws. हमारा पार्लियामेंट कानून कैसे बनाता है, कानून बनाने का प्रोसेस क्या होता है, we are going to talk about this. ठीक है, सो आई होप आपको यहां तक तो अभी तक समझ आ रहा होगा। अब हम फिर समझते हैं। सबसे पहले क्या होता है, ड्राफ्टिंग होती है। कोई भी कानून बनने से पहले एक बिल बनता है। So bill is drafted by government और अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। कोई भी एमपी जो होगा वो एक बिल बनाता है। बिल क्या है बेसिकली, आप यहां पे देखो, यहां से समझो। बिल, बिल में मेन मेन पॉइंट लिखे होंगे जो भी कानून बनाना है, क्या क्या होगा इस कानून में। ठीक है, सो ये बिल है और अब इसको बनाया जाएगा। पहला स्टेप यही होता है बिल बनाना। दूसरा स्टेप होता है फर्स्ट रीडिंग, इंट्रोडक्शन दिया जाता है बिल का पार्लियामेंट में। सो बिल जो होगा, जो बनाया गया है, वो Lok sabha में, Rajya sabha में, अगर Lok sabha में बिल आया है तो Lok sabha में पहले पढ़ा जाएगा, Rajya sabha में पहले बिल आया है तो पहले Rajya sabha में उसको पढ़ा जाएगा और उसकी जितनी कॉपी होंगी फोटोकॉपी करवाकर सभी मेंबर्स को दे दी जाएंगी। इस वाले स्टेप में कोई डिबेट नहीं होती, ये फर्स्ट रीडिंग है, सिर्फ बताया जा रहा है बिल किस बारे में है। फिर उसके बाद सेकंड रीडिंग आती है। सेकंड रीडिंग में क्या है, थोड़ा डिटेल दी जाती है उस बिल के बारे में, उस बिल को डिस्कस किया जाता है। जो मेंबर होते हैं पार्लियामेंट के वो सजेशंस दे सकते हैं, भाई आप ये बिल में ये ये चेंजेस कर लो तो अच्छा रहेगा। और ये बिल को फिर कुछ कमेटीज वगैरह को भी भेजा जा सकता है रिव्यू के लिए। कुछ ना parliamentary committees होती हैं जो बिल वगैरह को जांचती हैं, कैसा है कैसा नहीं है। सो ये यहाँ पे होता है। फिर थर्ड रीडिंग का टाइम आता है। फर्स्ट और सेकंड रीडिंग समझ गए, अभी तक डिबेट नहीं हो रही। थर्ड रीडिंग ये फाइनल डिस्कशन का टाइम होता है, डिस्कशन का फाइनल ये जो टाइम होता है इसमें डिबेट होती है। आपने देखा Lok sabha में ये लोग क्या करते हैं, डिबेट ही तो करते हैं। कोई कानून आता है, बिल कोई मान लो मोदी जी ने पढ़ के बताया कि हम ये बिल लाने वाले हैं कि पूरे देश में सभी के लिए इक्वल कानून होंगे। अब कई लोग फर्स्ट रीडिंग में तो कुछ नहीं बोलेंगे, सेकंड रीडिंग में भी कुछ नहीं बोलेंगे, जब थर्ड रीडिंग का टाइम आएगा तो सभी बोलेंगे मोदी जी तो गलत कानून बना रहे हैं, इन्होंने तो ये करना चाहिए था, वो करना चाहिए था। यहाँ पे सारा जो लफड़ा लड़ाई झगड़ा शुरू होता है, ठीक है, थर्ड रीडिंग में। और उसके बाद वोटिंग होती है। कितने मेंबर ऐसे हैं Lok sabha के जो चाहते हैं कि इस बिल को पास कर देना चाहिए? जो यस बोलेगा वो भी लिखा आ जाएगा स्क्रीन पे, जो नो बोलेगा वो भी लिखा आ जाएगा। जिसको वोटिंग ज्यादा मिली होगी, येस वाली होगी, तो भाई उस बिल को आगे भेज दिया जाएगा Rajya sabha में। देखो सिंपल सा प्रोसेस है, Lok sabha में पास हो जाता है बिल तो फिर वो Rajya sabha में जाएगा, Lok sabha में ही पास नहीं हुआ तो वो वहीं रह जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, थर्ड रीडिंग होने के बाद दूसरे हाउस में उसको भेजा जाता है रिव्यू के लिए। सो जो बिल होता है वो बहुत अच्छे से डिस्कशन होने के बाद, पहली, सेकंड और थर्ड रीडिंग के बाद Lok sabha में अगर वो आया था तो Rajya sabha उसको भेज दिया जाएगा, Rajya sabha में आया था तो Lok sabha में भेज दिया जाएगा। सो इस तरीके से ट्रांसफर हो जाता है बिल दूसरे हाउस में, ठीक है। यहां तक समझ आ रहा है आपको? अब क्या होगा, जब वहां से भी फाइनल हो गया, Lok sabha में बिल आया था, ट्रांसफर होके Rajya sabha चला गया, यहां भी फाइनल हो गया, चलो ठीक है यार बना दो, फिर ये बिल जाएगा प्रेसिडेंट के सिग्नेचर होने के लिए। अब यहां पे ये फाइनल स्टेप है, प्रेसिडेंट चाहे सिग्नेचर करे चाहे वो सिग्नेचर ना भी करे, ये उसकी मर्जी है, उसको लगता है कानून अच्छा बन सकता है, so the bill is sent to the president of India. अगर प्रेसिडेंट अप्रूव करेगा, साइन कर देगा, तो वो बिल फिर लॉ कहलाएगा, फिर वो उस दिन से कानून बन जाएगा। हम कहते हैं ना हमारे तो कानून है। अब जैसे मान लो जो लोग रेप कर रहे हैं, ठीक है, रेपिस्ट के लिए कानून बनाना है कोई कि भाई तुरंत उसको टांग दो फांसी पे, हम कहते हैं ना कि भाई रेप करने वालों के लिए ऐसे कानून होने चाहिए, तुरंत ही पकड़ के फांसी पे लटका दो। तो ये कानून बनते कैसे हैं? वो कानून बनाने से पहले वो बिल होगा, उस पर डिस्कशन होगी, जैसे मैंने आपको बताया first reading, second reading, third reading, फिर वो जाएगा दूसरे हाउस में, फिर उसके बाद वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा। अब प्रेसिडेंट इसको साइन कर देगा तो बस लॉ बन जाएगा। तो once the president signs the bill it becomes an official law, और पूरे देश में लागू हो जाता है फिर वो कानून उस दिन से। सिंपल प्रोसेस था एकदम बिल बनाने का। अब अगला टॉपिक है हमारा, how does the parliament control the executive in India. हमारे देश के अंदर पार्लियामेंट जो होती है, जो Legislature होता है, वो एग्जीक्यूटिव को कैसे कंट्रोल करता है, ये अब हमें समझना है। एग्जीक्यूटिव क्या है? जो हमारे लॉज को इन्फोर्स करने वाली एजेंसीज हैं, प्राइम मिनिस्टर है, मिनिस्टर्स हैं। कैसे पार्लियामेंट में सबसे पहले ना क्वेश्चन आवर होता है, जहां पे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं पार्लियामेंट में। जो एमपी होते हैं ना, जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, वो मिनिस्टर्स से सवाल पूछ सकते हैं। एक टाइम दिया जाता है जिसको कहा जाता है क्वेश्चन आवर, ठीक है। इस आवर में आप सवाल पूछो सरकार से कि आप क्या कर रहे हो, पॉलिसी आपकी कैसी है, जो भी सवाल करना है वो सवाल आप इसमें पूछ सकते हो। और इसके लिए सरकार पूरी आंसरेबल होती है, आपको पूरा आंसर मिलेगा, ट्रांसपेरेंसी मिलेगी, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आती।
फिर डिबेट और डिस्कशंस, दूसरा एक मेथड होता है कि भाई जो सरकार की पॉलिसीज होती हैं उस पर डिबेट करना, उस पर पॉजिटिव और नेगेटिव्स पे ऊपर बात करना। सो जो एमपी होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो डिस्कस कर सकते हैं और डिबेट कर सकते हैं गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के ऊपर, गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स के ऊपर, और सरकार को ये सारी बातें सुननी पड़ेंगी और फीडबैक लेना पड़ेगा यहाँ के लोगों का। फिर है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, ये सबसे खतरनाक पावर है भाई पार्लियामेंट की, सबसे खतरनाक। कैसे? गवर्नमेंट को ही रिमूव कर सकते हैं। मान लो मोदी गवर्नमेंट है आज की डेट में, नरेंद्र मोदी जी की गवर्नमेंट है, अगर Lok sabha के जितने एमपी हैं वो ये कहते हैं गवर्नमेंट सही से काम नहीं कर रही है प्रॉपरली, सभी को वोट करवाया जाएगा Lok sabha में कि क्या आप चाहते हो गवर्नमेंट को हटा दिया जाए, और अगर मेजोरिटी ये कहती है कि भाई गवर्नमेंट हटानी है, वो गवर्नमेंट वहीं पे खत्म, चाहे बेशक लोगों ने उनको इलेक्शन से जितवाया हो, इट डजेंट मैटर। अगर Lok sabha में नो कॉन्फिडेंस मोशन आ गया तो भाई समझो टाइम टाइम फीस उस गवर्नमेंट की। चौथा है अप्रूवल ऑफ बजट। अब पार्लियामेंट ही अप्रूवल देता है बजट का, पैसे से रिलेटेड कंट्रोल पार्लियामेंट के पास होता है, कोई भी नेता मनमर्जी पैसा नहीं खर्च कर सकता कहीं भी। देखो गवर्नमेंट जो है वो पार्लियामेंट के अप्रूवल के बिना कोई एक रुपया, एक फूटी कौड़ी कहीं पे नहीं स्पेंड कर सकती, ठीक है। एमपी को अप्रूवल चाहिए होता है और उसके बाद ही वो पैसा गवर्नमेंट खर्च करती है। इसके अलावा parliamentary committees होती हैं, ये क्या करती हैं, गवर्नमेंट के ऊपर नज़र रखती हैं, उनके काम, उनके प्रोग्राम्स के ऊपर नज़र रखती हैं और जो बिल आते हैं उसके ऊपर नज़र रखती है, फीडबैक देती है। So parliament itself is a very strong organisation, parliament बहुत खतरनाक है। इसके अलावा क्या होता है, एडजॉर्नमेंट मोशन। इसमें क्या होता है समझो, कुछ अर्जेंट मैटर आ गया, मान लो MPs can raise urgent issues requiring immediate government attention. मान लो पाकिस्तान ने हमला कर दिया और बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो गया इंडिया का, कई जवान शहीद हो गए, तो Lok sabha के मेंबर कह सकते हैं गवर्नमेंट को जल्दी से जल्दी जवाब दो, ये क्यों हुआ ऐसा, तुरंत अर्जेंट मैटर पे भी आप सवाल कर सकते हो। वैसे तो एक टाइम दिया जाता है क्वेश्चन आवर, उसमें सवाल जवाब होते हैं, कभी कभी अर्जेंट मैटर हो तो इमीडिएटली भी सवाल हो सकता है। इसके अलावा होता है सेंसर मोशन। इसका मतलब होता है कि आप क्या कर रहे हो, if MP are unhappy with a specific action और policy of the government, they can pass a censure motion. While it does not remove the government, it puts pressure on them to change their approach. इसमें क्या होता है, अपोजिशन वाले हैं, मान लो राहुल गांधी है, उसकी टीम है, उनको मोदी जी का कोई काम पसंद नहीं आया, तो वो सेंसर मोशन पास करवा सकते हैं। तो इससे क्या है, थोड़ा प्रेशर आता है गवर्नमेंट पे, पर गवर्नमेंट को आप हटा नहीं सकते इस मोशन से। गवर्नमेंट कौन से मोशन से हटती है? नो कॉन्फिडेंस मोशन से सिर्फ, और कोई मोशन नहीं होता।
फिर आता है लेजिस्लेटिव अप्रूवल। जो भी कानून बनता है भाई, आपको पता ही है कानून बनने के लिए पार्लियामेंट तो बहुत ज़रूरी है। पार्लियामेंट के अप्रूवल के बिना कोई कानून बन ही नहीं सकता। डिबेट होगी, first reading, second reading, third reading, feedback के लिए जाएगा। सो पार्लियामेंट यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। इतने पॉइंट दे दिए ना आपको मैंने, आप एग्जाम में भर भर के लिख सकते हो इस पर। फिर हमारा लास्ट टॉपिक है what do the committees of parliament do. Parliament तो समझ आ गया, अब ये क्या बवाल है भाई parliamentary committees. देखो पार्लियामेंट के Lok sabha के सेशन होते हैं, मॉनसून सेशन है, ठीक है, या फिर आपका सर्दियों वाला सेशन आता है। अब ये तो हमेशा 24 घंटे 12 महीने तो Lok sabha खुली नहीं रहती। पार्लियामेंट्री कमेटी क्या करती है, पूरे साल काम करती है, नज़र रखती है सरकार के ऊपर, जो बिल आया है उसको थोरोली जाकर उसके ऊपर रिसर्च करती है, रिव्यू देती है, फीडबैक देती है, एग्जामिन करती है बिल को, उसमें अमेंडमेंट अगर कुछ करना है तो वो भी सजेस्ट करती है। तो पार्लियामेंट्री कमेटी पूरे साल काम करती है कि वो बिल में इम्प्रूवमेंट आए और उसके बाद वो एक अच्छा कानून बने। पॉलिसी एनालिसिस, अगर सरकार की कोई पॉलिसी बनी है या सरकार कोई प्रोग्राम चला रही है, उसको और इफेक्टिव और इम्पैक्टफुल बनाने के लिए एनालिसिस कर सकती है, सजेशंस दे सकती है, रिकमेंड कर सकती है। अगर कोई पॉलिसी में चेंज करना है, कुछ इम्प्रूवल, अगर मैं कुछ इम्प्रूव करना है तो वो भी कर सकती है। इसके साथ हमारा चैप्टर खत्म। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपना फीडबैक लिखें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।